तो सावन के दूसरे सोमवार पर दो बातों को आपको करना है। एक, आपको एक पौधा लगाना है जरूर से, क्योंकि Hariyali Amavasya भी है, और भगवान शिव की पूजा करनी है फूल और पत्तियों के माध्यम से। इसके अलावा आपको बताते हैं कि आप अपनी राशि के अनुसार सावन के दूसरे सोमवार पर भगवान शिव की पूजा कैसे करेंगे और कैसे उस पूजा से आपका कल्याण होगा, कैसे उस पूजा से आपका मंगल होगा। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। आप शिवलिंग पर बेलपत्र अर्पित करिएगा। 9 बेलपत्र कम से कम आपको अर्पित करने हैं, या एक ही बेलपत्र जल से धो करके 9 बार आप शिवलिंग पर अर्पित करिएगा। और आप सावन के दूसरे सोमवार का उपवास भी रखिएगा, ये आपके लिए बहुत बढ़िया होगा। मेष वाले थोड़ा सा स्वास्थ्य को लेकर के और पारिवारिक मामलों को लेकर के परेशान हैं, इसीलिए अगर वो शिवलिंग पर बेलपत्र अर्पित करके प्रार्थना करेंगे और सोमवार का उपवास रखेंगे तो स्वास्थ्य की जो बाधाएं हैं वो आपकी धीरे धीरे कम होनी शुरू हो जाएंगी। नमः शिवाय का जप भी आप कर लीजिएगा। वैसे तो सबको करना चाहिए, लेकिन मेष राशि वाले खाते पीते चलते फिरते उठते बैठते सावन के सोमवार पर नमः शिवाय का अगर जप करेंगे तो उनके लिए बहुत कल्याणकारी होगा। वृषभ राशि, देखिए वृषभ राशि वालों के पारिवारिक जीवन में, फैमिली लाइफ में थोड़ी समस्या, थोड़ी प्रॉब्लम इस समय दिखाई दे रही है और ज्यादातर ये पारिवारिक समस्याओं से परेशान हैं। आपको अपने पारिवारिक जीवन को, अपने वैवाहिक जीवन को बेहतर करना है। सावन के दूसरे सोमवार पर आप इसको बेहतर कर सकते हैं। भगवान शिव को सफेद फूल आपको अर्पित करना है, श्वेत फूल अर्पित करिएगा। याद रखिए, केतकी का फूल अर्पित नहीं करेंगे। शिव जी को सफेद फूल अर्पित करें और ओम गौरी शंकराय नमः, ओम गौरी शंकराय नमः, इस मंत्र का अधिक से अधिक आपको सावन के दूसरे सोमवार पर जप करना है। आप जितना जप करेंगे इस मंत्र का और जितनी प्रार्थना करेंगे भगवान शिव से, आपका पारिवारिक जीवन और आपका वैवाहिक जीवन निश्चित रूप से बेहतर होता चला जाएगा। मिथुन राशि, देखिए आपकी समस्या क्या है। एक तो करियर को लेकर थोड़ी परेशानी चल रही है इस समय, और दूसरा मिथुन राशि वाले बेवजह अपयश के शिकार हो रहे हैं, दूसरों के चक्कर में बेवजह झंझटों में पड़ रहे हैं और बेवजह की अपयश की संभावना बन रही है। करियर में प्रेशर बहुत है, एडजस्टमेंट नहीं हो पा रहा है। क्या करेंगे मिथुन राशि के लोग? दूर्वा ले आए। दूर्वा यानी दूब घास, जो भगवान गणेश को आमतौर पे हम अर्पित करते हैं, वो आप दूर्वा ले आइएगा और दूर्वा के कम से कम 9 हिस्से कर लीजिएगा, 9 टुकड़े बना लीजिएगा और एक एक करके 9 बार आप शिवलिंग पर दूर्वा अर्पित करिएगा। आप चाहें तो दूर्वा की एक माला भी बना सकते हैं और दूर्वा की ये माला आप शिवलिंग पर अर्पित कर सकते हैं, बहुत शुभ होगा। इसके अलावा शिव मंत्र का जप करें और हमारे विद्वान दर्शक जानते हैं, नमः शिवाय का जप करें या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम इस मंत्र का जप करें, बहुत अच्छा रहेगा। जितना ज्यादा आप शिव मंत्र का जप करेंगे और दूर्वा अर्पित करके प्रार्थना करेंगे, उतना ही कल्याण होगा आपका। और एक पीपल का पौधा मिथुन राशि वालों को जरूर लगाना है। अगर एक पीपल का पौधा आप लगा देते हैं सावन के दूसरे सोमवार पर, संतान को लेकर के या संतान की उन्नति को लेकर के आपके मन में जो चिंताएं हैं, जो दिक्कतें हैं, वो चिंताएं, वो दिक्कतें आपकी निश्चित रूप से दूर हो जाएंगी। कर्क राशि, भगवान शिव की सबसे ज्यादा नजदीकी जो राशि है वो कर्क राशि है, क्योंकि चंद्रमा इस राशि के अधिपति हैं और चंद्रमा भगवान शिव के मस्तक पर हैं। तो कर्क वालों को तो भगवान शिव की कृपा हमेशा चाहिए ही।
अगर आपकी राशि कर्क राशि है तो भगवान शिव को बेलपत्र आपको अर्पित करना चाहिए। भगवान शिव को 9 बेलपत्र अर्पित करें या एक एक करके एक ही बेलपत्र को 9 बार अर्पित करें। और हर बार जब बेलपत्र अर्पित करेंगे तो मन ही मन में कहेंगे नमः शिवाय, नमः शिवाय, ये कहेंगे और शिव जी को बेलपत्र अर्पित करेंगे। मंदिर में दीपक जरूर जलाइएगा। सावन के दूसरे सोमवार पर संध्या काल में एक घी का दीपक शिव जी के मंदिर में जरूर जलाइएगा, बहुत शुभ होगा। आपके जीवन में जो इस समय एक ब्लॉकेज आ गई है, जो एक रुकावट आ गई है, आपके तमाम महत्वपूर्ण काम बीच में रुक गए हैं, वो तमाम काम आपके बन जाएंगे इस छोटे से उपाय से। और आप किसी निर्धन व्यक्ति को अन्न का या भोजन का दान भी करिएगा। अगर आप सावन के दूसरे सोमवार पर ये छोटा सा उपाय कर लेते हैं, आपका कल्याण जरूर होगा। और याद रखिए, जीवन में जो ब्लॉकेज चली आ रही है, जीवन में जो बाधा चली आ रही है, इस छोटे से उपाय से वो बाधा दूर हो जाएगी। सिंह राशि, स्वास्थ्य का मामला अच्छा नहीं है, पारिवारिक चिंताएं इस समय परेशान कर रही हैं और करियर को लेके ऊहापोह की, कंफ्यूजन की स्थिति आपके लिए बनी हुई है। क्या करेंगे? सावन के दूसरे सोमवार पर भगवान शिव को जवा कुसुम यानी गुड़हल का फूल ये आप अर्पित करेंगे। कम से कम 3 गुड़हल के फूल हों तो बढ़िया है, नहीं तो एक गुड़हल का फूल 3 बार आप शिवलिंग पर अर्पित करिएगा। और इसके बाद यथाशक्ति जितना संभव हो शिव मंत्र का आपको जप करना है, नमः शिवाय का। जितना ज्यादा आप जप करेंगे उतना ही ज्यादा आपके लिए कल्याणकारी होगा, उतना ही ज्यादा आपके लिए मंगलकारी होगा। और किसी निर्धन व्यक्ति को अगर सिक्कों का दान आप कर दें, क्वाइंस का, 1 रुपए के सिक्के हों, 2 के हों, 5 के हों, 10 के हों, 20 के हों, जितना संभव हो क्वाइंस का, सिक्कों का दान अगर किसी निर्धन व्यक्ति को कर दें तो आपके लिए बड़ा बढ़िया होगा। और करियर को लेकर के जो असंतोष है, करियर को लेकर के जो बाधाएं हैं, वो बाधाएं आपकी निश्चित रूप से दूर हो जाएंगी।
कन्या राशि। कन्या राशि के लोग अपने पारिवारिक जीवन को लेके, अपनी फैमिली लाइफ को लेके परेशान हैं, संतान को लेकर भी थोड़ी चिंताएं हैं और कहीं ना कहीं उनको बेवजह का अपयश भी इस समय मिल रहा है। कन्या राशि वालों का समय थोड़ा सा कठिन चल रहा है। क्या उपाय करें सावन के दूसरे सोमवार पर कि उनके मन की, उनके परिवार की, उनके जीवन की जो चिंता है वो दूर हो जाए? सावन के दूसरे सोमवार पर भगवान शिव को भांग और धतूरा ये आपको अर्पित करना चाहिए। भांग और धतूरा शिवलिंग पर अर्पित करिएगा और प्रार्थना करिएगा कि प्रभु मेरे जीवन में जो विष है, मेरे जीवन में जो मुश्किल है, वो मुश्किल दूर हो जाए। इसके बाद शिव मंदिर में एक घी का दीपक जला दीजिएगा और शिव पंचाक्षर स्तोत्र का पाठ करिएगा। नागेंद्र हाराय त्रिलोचनाय भस्मांगरागाय महेश्वराय तस्मै नकाराय नमः शिवाय। और अगर शिव पंचाक्षर स्तोत्र नहीं पढ़ पाते तो आप केवल नमः शिवाय अधिक से अधिक जप लीजिएगा। ये आप सावन के दूसरे सोमवार पर अगर कर लेते हैं, आप देखेंगे धीरे धीरे आपकी पारिवारिक बाधाएं, धीरे धीरे आपकी जीवन की बाधाएं दूर होनी शुरू हो जाएंगी। तुला राशि, एक तो विवाह को लेके दिक्कतें हैं, विवाह को लेके थोड़ा विलंब हो रहा होगा या थोड़ा सा वैवाहिक मामलों में दिक्कत होगी, और दूसरा स्वास्थ्य आपका बहुत अच्छा नहीं है और इस समय स्वास्थ्य को लेकर के आपको झटके भी लग सकते हैं। क्या करें कि तुला राशि वालों का जीवन अच्छा हो जाए? सावन के दूसरे सोमवार पर शिव जी को ऋतु फल अर्पित करेंगे। जो इस मौसम के फल हैं वो भगवान शिव को अर्पित करें, आम अर्पित करें, सबसे बढ़िया होगा। भगवान शिव को ऋतु फल, आम के रस से भी भगवान शिव का अभिषेक होता है, वो चाहे वो करें या आम का फल, ऋतु फल भगवान शिव को अर्पित करें। सोमवार का आपको उपवास रखना है, सावन के दूसरे सोमवार पर उपवास रखिएगा और जितना संभव होगा नमः शिवाय का जप करिएगा।
ओम नहीं लगाएंगे, केवल नमः शिवाय। आप जितना ज्यादा सावन के दूसरे सोमवार पर पढ़ते जाएंगे, जितना ज्यादा ये मंत्र जपते जाएंगे, उतनी ही ज्यादा आपकी बाधाएं दूर होती जाएंगी। वृश्चिक राशि, करियर किस दिशा में जा रहा है, जीवन किस दिशा में जा रहा है, ये समझ में नहीं आ रहा है। मेहनत बहुत कर रहे हैं लेकिन सफलता नहीं मिल पा रही है और ये समझ में भी नहीं आ रहा है कि जीवन किस रास्ते पर जा रहा है। क्या करेंगे? भगवान शिव को शमी पत्र यानी शमी के पौधे के जो पत्ते हैं ये आप शिवलिंग पर अर्पित करिएगा। अर्पित करके जल अर्पित करिएगा और प्रार्थना करिएगा शिव जी से कि जीवन में सेटलमेंट हो जाए, जीवन जिस दिशा में बिना कारण के आगे बढ़ रहा है कम से कम सही दिशा में चले। और किसी निर्धन व्यक्ति को खाने की वस्तु का दान करें, खासतौर से खीर का अगर दान करें या अगर सफेद मिठाई का दान करें तो बहुत कल्याण होगा, बहुत मंगल होगा। धनु राशि, धनु राशि वालों के करियर में कुछ उतार चढ़ाव है, कुछ उनके शत्रु और विरोधी उनको परेशान कर रहे हैं और कुछ उनके जीवन में आकस्मिक घटनाएं ऐसी घट रही हैं जो उनके जीवन में उनके लिए दिक्कतें दे रही हैं। क्या करें? शिव जी को सुगंधित फूल अर्पित करना आपके लिए बहुत शुभ होगा। खुशबू वाले फूल, सुगंधित फूल सबसे ज्यादा बढ़िया होगा कि आप शिव जी को गुलाब का पुष्प अर्पित करें। शिव जी को अगर आप गुलाब का फूल अर्पित करें, उनसे प्रार्थना करें तो निश्चित रूप से आपको लाभ होगा। और सावन के दूसरे सोमवार पर जितना संभव होगा नमः शिवाय का जप करिएगा, आपका कल्याण होगा, आपका मंगल होगा। मकर राशि, भगवान शिव को ऋतु फल अर्पित करेंगे। आम का फल हो तो बहुत ही बढ़िया है। और शिव जी के मंदिर में घी का एक दीपक जला दीजिएगा। और सावन के दूसरे सोमवार पर सुबह शाम दोनों समय एक एक बार रुद्राष्टक का पाठ करिएगा। जो बेवजह का प्रेशर है, बेवजह की बढ़ती जिम्मेदारियां हैं, उससे आपको छुटकारा मिल पाएगा।
कुंभ राशि, स्वास्थ्य को बेहतर करना है, सावन के दूसरे सोमवार पर शिव जी को बेलपत्र अर्पित करें। साथ ही साथ नमः शिवाय का अधिक से अधिक जप करें। अपने घर के मुख्य द्वार पर या सार्वजनिक स्थान पर एक बेलपत्र का पौधा लगा दें, आपका कल्याण होगा, मंगल होगा, स्वास्थ्य आपका बेहतर होगा। और अंतिम राशि मीन राशि, करियर में सफलता मिले, उन्नति हो, भगवान शिव को पीला फूल अर्पित करिएगा। एक घी का दीपक उनके मंदिर में जला दीजिएगा और नमः शिवाय का जितना ज्यादा से ज्यादा आप सावन के दूसरे सोमवार पर जप करेंगे, आपका कल्याण होगा, मंगल होगा। करियर को लेकर के जो भी बाधाएं, जिस भी तरह की बाधाएं चली आ रही हैं, वो बाधाएं आपकी निश्चित रूप से दूर होंगी।